Hello everyone, welcome back to our channel. Last video में आपने देखा था कि हमने uttarakhand में स्थित झीलें कर ली थी। झील या फिर जो ताल हैं वो हम अपने पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। उससे पहले हमने नदी तंत्र कर लिया था। अब देखो, मैं आपको एक चीज़ बता रही हूँ कि आप लोग जो भी शॉर्टकट्स याद कर रहे हो, याद क्या कर रहे हो आप, मैं आपको अपना एक्सपीरियंस भी बताती हूँ और जनरली यही सबके साथ होता है कि हम लाइन याद कर लेते हैं और उस दिन हमें वो याद भी हो जाती है। लेकिन जब बहुत सारे शॉर्टकट्स हो जाते हैं और जो आपका ये नदी तंत्र वाला चैप्टर है ये ऑलमोस्ट शॉर्टकट्स पे ही है। अब देखिए, आप इतने सारे कुंड हैं, इतने सारे ताल हैं, इनको आप वैसे याद करने बैठेंगे तो ये याद नहीं होंगे। इनके लिए कुछ ना कुछ अल्टरनेट तो हमें निकालना ही पड़ेगा। तो हमने निकाला शॉर्टकट्स का। लेकिन जब हम इतने सारे याद करेंगे तो खिचड़ी पकती है। बट आपको क्या करना है, डेली के डेली इन लाइंस को बबड़ाते रहना है। एक टाइम बाद वो अपने आप ही दिमाग में घुस जाती है। मैंने ये मतलब एक साल पहले अपनी ये जो चैप्टर है वो याद किया था और मुझे अभी तक भी वो सारे शॉर्ट ट्रिक्स याद हैं। बस आपको क्या करना है, डेली एक बार रिवीजन ज़रूर करना है, जो जो मैं आपको वन बाय वन शॉर्टकट्स की जो आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा रही हूँ। और उसके बाद आपको धीरे धीरे आपको खुद ही फील होगा कि आप शॉर्टकट से हटते हुए अपने आप आपके मुंह पे जो ओरिजिनल नाम है वो अपने आप ही आने लगेंगे। बस आपको डेली रिवाइज ज़रूर करना है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा uttarakhand में प्रयाग। अब मैंने आपको कल बताया था कि जब अलकनंदा सतोपंथ, कल सॉरी परसों वाली पीडीएफ में मैंने आपको बताया था कि सतोपंथ से निकलती है और अलकनंदा पे ही अलग-अलग जगह पे नदियां जो मिलती हैं वो बनाती हैं आपके प्रयाग। और ये प्रयागों की संख्या है आपकी पाँच। अब इसमें एक होता है कि क्रम, इन आपके पास एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि आपके पास चार ऑप्शन दे सकते हैं और नीचे वन टू थ्री फोर करके आपके ये बता ऑप्शन में आ जाता है कि आपको इनके क्रम से लगाने हैं कि कौन सा प्रयाग सबसे पहले पड़ेगा। तो जो पंच प्रयागों का क्रम है वो है विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग और देव प्रयाग। अब जो आपके स्टार्टिंग के तीन हैं, विष्णु, नंद और कर्ण, ये आपके पड़ते हैं चमोली डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद रुद्रप्रयाग तो अपना रुद्रप्रयाग हो गया और देवप्रयाग पड़ता है आपका टिहरी में। अब इनका क्रम याद करने का यहाँ पे मैंने एक शॉर्टकट लिखा है कि विनय करु देव, विनय से वी से हो गया आपका विष्णु प्रयाग, ना से आपका नंद प्रयाग, का से आपका कर्ण प्रयाग, रू से आपका रुद्रप्रयाग और दे से आप देव से आपका देवप्रयाग। और जनरली आपको वैसे भी याद हो जाएगा जब आप देखोगे कि तीन चमोली के आपको ऐसे याद करने हैं, विष्णु, नंद और कर्ण। उसके बाद हो गया आपका रुद्रप्रयाग और उस और फिर देवप्रयाग। और बाकी ये यहाँ पे शॉर्टकट का फॉर्मूला लिखा हुआ है, इससे भी आप याद कर सकते हैं। अब उसके बाद की जो मेन जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि कौन सी नदी के संगम पे कौन सा प्रयाग आपका बनता है, वन बाय वन हम उनको देखते हैं।
अब फर्स्ट प्रयाग है हमारे पास विष्णु प्रयाग। यहाँ पे देख रहे हैं आप विष्णु प्रयाग। अब ये तो आपको पता होना चाहिए कि अलकनंदा तो सब में कॉमन है, जो भी नदियाँ मिलेंगी वो अलकनंदा में जाके मिलेंगी। तो फर्स्ट है हमारी अलकनंदा जो कि मुख्य नदी है, बाकी उसकी सहायक नदियाँ हैं जो कि प्रयाग बना रही हैं। अब देखिए फर्स्ट है विष्णु प्रयाग और यहाँ पे है धौली गंगा, तो इसे आप ऐसे भी आ सकते हो। और ये होती है आपकी पश्चिमी धौली गंगा। पूर्वी धौली गंगा होती है वो हमारी कुमाऊं क्षेत्र की नदी है और पश्चिमी धौली गंगा आपकी अलकनंदा की सहायक नदी है। तो आप यहाँ पे देखोगे धौली गंगा, यहाँ से आप धोबी से भी इसे याद कर सकते हो, धो बी, धोबी से क्या हो जाता है धौली गंगा और विष्णु प्रयाग। या फिर यहाँ पे ये भी है कि अलक अलका ने विष्णु की कमीज धोली, विष्णु विष्णु प्रयाग, धौ से धौली गंगा और अलका से अलकनंदा। वैसे भी अलकनंदा तो आपको याद रखना ही है कि अलकनंदा में ही सारी नदियाँ जाके मिलेंगी। अब दूसरा है आपका नंद प्रयाग। नंद प्रयाग से आपको समझ में आ ही रहा होगा कि नंद प्रयाग में कौन सी नदी जाके मिलेगी, नंदाकिनी। ये भी नंद और नंद से जाके आपका मिल जाएगा। और दूसरी अलकनंदा तो आपकी कॉमन ही है। बाकी यहाँ पे एक और फॉर्मूला लिखा है नंद आनंद, नंद से नंद प्रयाग, आ से अलकनंदा और नंद से नंदाकिनी। तीसरा आपका आता है कर्ण कर्णप्रयाग। तो कर्णप्रयाग में अलकनंदा तो होगी, जो मिलती है वो आपकी होती है पिंडर। तो अब आप इसको ऐसे भी आ सकते हो कि कर्ण में पीड़ा हुई, इस तरीके से भी कर सकते हो। और अलका के कर्ण में पीड़ा हुई, कर्ण से कर्णप्रयाग और पिंडर पीड़ा से पिंडर आपकी हो गई है। अब अगला है आपका रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग में जो नदी मिलती है वो है आपकी मंदाकिनी। यहाँ पे देख सकते हैं आप मंदाकिनी। तो इसके लिए फॉर्मूला है अमरूद का, अमरूद से वही अलकनंदा, माँ से मंदाकिनी, रू से रुद्रप्रयाग, ये हो गया रुद्रप्रयाग। और जब आपको चार याद हो जाते हैं तो पांचवा वैसे भी ऑटोमेटिकली आपके पास खुद ही समझ में आ जाता है। और ये देवप्रयाग और अलकनंदा और भागीरथी, ये तो बहुत पुराना और मतलब बहुत पुराना क्वेश्चन है कि बहुत जगह पूछा जाता था कि देवप्रयाग में कौन सी दो नदियों का संगम है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अलकनंदा के साथ कौन सी नदी है, भागीरथी है। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला भी लिखा है कि अलका देव के साथ भागी, तो अलग अलका से अलकनंदा, देव से देवप्रयाग और भागी से आपका हो गया भागीरथी। तो इस तरीके से आप अपने पंच प्रयाग याद कर सकते हो। और ये सारे ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होता है कि जो छोटी सी डिटेल होती है वो आपने नहीं पढ़ी रहती है तो आप बोल देते हो ये टफ क्वेश्चन था, जबकि बाकियों के लिए वो इजी हो सकता है क्योंकि उन्होंने वो पढ़ा है। तो आपको छोड़ना कुछ भी नहीं है, सारा कुछ आपको टच करके जाना है। अब हम उसके बाद अपना अगला टॉपिक देखते हैं कि हमारा अगला टॉपिक क्या है। अब जब पंच प्रयाग हैं तो uttarakhand में पंच केदार भी हमारे हैं। तो पंच केदार को हम कैसे याद करेंगे?
देखिए पंच केदार का यहाँ पे एक मैंने फॉर्मूला लिखा है कि तू रुक के मद। पहले आपको इनके नाम याद होने चाहिए तभी आप फॉर्मूले में अप्लाई कर। अब इस तू रुक के मद का क्या मतलब है जब आपको तुंगनाथ ही नहीं पता है। तो सबसे पहले तुंगनाथ, रुद्रनाथ, कल्पेश्वर, केदारनाथ और मदमहेश्वर, ये आपके क्या हो गए हैं, ये आपके हो गए पंच केदार। अब यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखा है मैंने तू रुक के मद, इसे आप याद कर सकते हो कि तुंगनाथ, रुद्रनाथ, कल्पेश्वर, केदारनाथ और मदमहेश्वर। अब मैं इसको एक और तरीके से भी बताती हूँ आपको कि यहाँ पे मैंने ये शिवजी भगवान जी बना दिए हैं, आप ऐसे इमेजिन कर लीजिए शिवजी भगवान जी हैं। अब देखिए सबसे पहले आता है कल्पेश्वर। कल्प का मतलब होता है बाल, ये जटाएं, तो जहाँ पे इनके यहाँ पे जो पूजा होती है ये होती है इनकी बालों की। ये क्वेश्चन बनता है कि कल्पेश्वर में किसकी होती है। उसके बाद आता है आपका रुद्रनाथ। अब ये देखिए कि शिवजी भगवान जी हैं वो बहुत रौद्र रूप धारण किए हुए हैं, वो बहुत गुस्से में हैं, तो इसका मतलब उनकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई हैं। तो रुद्रनाथ में जो होती है वो आंखों की पूजा होती है। उसके बाद आता है तुंग। तुंग का मतलब होता है हाथ, तुंगनाथ में आपके हाथों की पूजा होती है। और केदारनाथ, केदारनाथ जो होता है उसमें हमारी पीठ की पूजा होती है। केदार को आप याद कर सकते हो कि केदारनाथ में भगवान शिव के पीठ की पूजा होती है। और मदमहेश्वर, मदमहेश्वर में भगवान जी की नाभि की पूजा होती है। अब ऐसे करिए कि हमने भगवान जी की नाभि में गुदगुदी करी और वो मदमस्त हो गए, तो आप क्या करोगे, मदम मदमहेश्वर से क्या हो गया, नाभि की पूजा। अब ये आपके पंच केदार हो गए। अब ये याद करना है कि हमारा कौन सा कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। तो जो गर्दन से ऊपर वाले हैं वो आपके चमोली डिस्ट्रिक्ट में। और गर्दन से ऊपर कौन कौन से थे, केवल दो थे जहाँ पे बालों की पूजा थी और आंखों की पूजा थी, यानी कल्पेश्वर हो गया और रुद्रनाथ, वो रौद्र रूप से आंखों से देख रहे हैं। तो ये आपके हो गए गर्दन से ऊपर वाले हो गए चमोली में, और उससे नीचे वाले हैं आपके रुद्रप्रयाग में। तो रुद्रप्रयाग में कौन से हो गए, एक हाथ का था, एक पीठ का था और एक नाभि का था। हाथ तुंगनाथ हो गया, पीठ केदारनाथ हो गया और नाभि से क्या हो गया आपका मदमहेश्वर। मुझे ये उम्मीद है कि जितने भी आपने अभी पंच केदार और पंच प्रयाग पढ़े हैं उनमें से आप, आपको ऑलमोस्ट सारे याद हो ही गए होंगे। अब हम अपना अगला टॉपिक देखते हैं कि अगला टॉपिक हमारा क्या है। अब देखिए uttarakhand के प्रमुख ग्लेशियर या हिमनद। आपने देखा है बहुत सारी जो uttarakhand की नदियां हैं वो इन्हीं ग्लेशियरों से निकलती है, इन्हीं हिमनदों से निकलती है। तो इनको कैसे याद करना है, इनकी शॉर्ट ट्रिक्स क्या हैं, वो सारी वन बाय वन उत्तरकाशी, चमोली, रुद्रप्रयाग या जो जो टिहरी, इनमें जो इन जिलों में जो जो भी हिमनद है उनको कैसे याद करना है। तो देखिए सबसे पहला है उत्तरकाशी में स्थित हिमनद। और आप क्या करिए, जो जो भी नोट्स बनाते हैं वो अपनी हैंडराइटिंग में अगर एक बार ही लिखेंगे तो याद होने की जो चांसेस है वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जब तक आप लिखते नहीं हो, ये मेरा मानना है कि लिख के ज़्यादा याद होता है, बाकी अपनी अपनी टेक्निक से पढ़ने की, बट एक बार अपनी हैंडराइटिंग में ज़रूर लिखा करें जो भी मैं आपको शॉर्ट ट्रिक्स बता रही हूँ, और डेली उन्हें रीड ज़रूर किया करें।
तो आपके समझिए कि दो चैप दो चैप्टर तो इन्हीं शॉर्ट ट्रिक्स से आपके कंप्लीट हो गए हैं। अब देखिए सबसे पहला है आपका उत्तरकाशी में स्थित हिमनद। तो इसका फॉर्मूला है कि बंदर गया चांद से मिलने उत्तरकाशी। यहाँ पे उत्तरकाशी से तो आपको समझ में आ गया कि उत्तरकाशी के हिमनद है। बंदर से क्या हो गया, बंदरपूंछ। बंदरपूंछ आपने कल देखा कि बंदरपूंछ से बहुत सारी यमुना और उसकी सहायक नदियां निकल रही थी। गया से हो गया आपका गंगोत्री, गंगोत्री से भी आपने देखा है गंगा नदी निकलती है। या से हो गया आपका यमुनोत्री, चांद से हो गया आपका चांगथांग या फिर चतुरंगी। दो चांद का, चांद से आपको दो हिमनद याद रखने, चांगथांग और चतुरंगी। अब अगला देखते हैं हम चमोली में स्थित हिमनद। ये देखिए यहाँ पे चमोली के संत भागे बद्रीनाथ से दूर हिमालय। चमोली से तो चमोली हो गया कि ये कौन से डिस्ट्रिक्ट के हिमनद हैं, कौन से जिले के हैं, चमोली के। संत से हो गया सतोपंथ। अभी मैं अलकनंदा नदी की सहायक नदियाँ बता रही थी तो अलकनंदा नदी सतोपंथ ग्लेशियर से ही निकलती है। बहुत बारी मैं इसको बता चुकी हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है तो आपको याद रखना है। उसके बाद हो गया आपका भागे से हो गया आपका भागीरथी ग्लेशियर, बद्रीनाथ से आपका बद्रीनाथ ग्लेशियर, दून से हो गया आपका दूनागिरी ग्लेशियर और हिमालय से हो गया आपका हिपरा ममक। और एक और बात मैं बता दूं कि जो ये ग्लेशियर होते हैं इनको बमक, बमक भी कहा जाता है। एक नाम तो है इनका हिमनद, दूसरा हो गया इनका ग्लेशियर और तीसरा होता है इनका बमक। ये याद, ये भी आपको ध्यान रखना है कि अगर क्वेश्चन बन जाता है, UKPSC तो नहीं पूछता है लेकिन UKSSC में ऐसे छोटे-छोटे टर्म्स पूछे जाते हैं कि बमक किससे संबंधित है, तो आपको ऑप्शन दिए रहेंगे और आपको फिर आपको चूज़ करना होता है। तो बमक हम ग्लेशियर का ही दूसरा नाम है। अब यहाँ पे है पिथौरागढ़ में स्थित हिम, हिमनद या फिर ग्लेशियर। तो यहाँ पे है कामना हीरा की पिटाई पिथौरागढ़ में करो। यहाँ देख रहे होंगे आप कि जिस भी डिस्ट्रिक्ट के वो हिमनद है उनका नाम मेंशन जरूर है। कामना हीरा की पिटाई पिथौरागढ़ में करो। का से हो गया काली, माँ से हो गया मिलम, मिलम ग्लेशियर बहुत इंपॉर्टेंट है। नामिक ग्लेशियर, ही से हीरा से हो गया हीरामणि, पी से पिटाई से हो गया आपका पेटिंग ग्लेशियर या फिर पिनोरा ग्लेशियर, और पिथौरागढ़ से तो आपको पता ही है पिथौरागढ़ के हैं। और रा से हो गया आपका रो से रालम ग्लेशियर। ये सारे आपको नोट करने हैं, बाकी आपको पीडीएफ वैसे मिलेगी ही, जिसको ना करना हो कोई बात नहीं, पीडीएफ आपको मैं प्रोवाइड कराती हूँ, पर जिनको लिख के याद होता है वो एक बार लिखे ज़रूर। अब है अगला बागेश्वर में स्थित हिमनद। तो बागेश्वर के हैं मैकातौली, सुंदर ढूंगी, सुखराम, कफनी और पिंडारी ग्लेशियर। पिंडारी ग्लेशियर से ही पिंडर नदी निकलती है, जो कि मैंने अभी आपको बताया था कि कर्णप्रयाग में अलकनंदा के साथ मिल जाती है और कर्णप्रयाग में एक जो प्रयाग बनाती है वो कहाँ से निकलती है? पिंडारी ग्लेशियर से, पिंडर नदी। अब देखिए, मेरे को सुंदर सूखे काफल खाने पिंड के बाग जाना है। मेरे को सुंदर सूखे काफल खाने पिंड के बाग जाना है। मे से हो गया मेकातोली, सुंदर से हो गया सुंदर ढूंगी, सूखे से सुखराम, काफल से कफनी, पिंड से पिंडारी, बाग से बागेश्वर। ये आपके क्या हो गए हैं? सारे हिमनद हो गए। अब अगले डिस्ट्रिक्ट का देखते हैं, रुद्रप्रयाग में स्थित ग्लेशियर। इसमें दो ही हैं, केदारनाथ और चौराबाड़ी। चौराबाड़ी का कल मैंने आपको बताया था कि इसको कौन सा गांधी जी के नाम से कुछ कहा जाता है, वो आपको ध्यान देता क्यों कहा जाता वो भी मैंने आपको बताया था, गांधी सरोवर, क्योंकि यहाँ पे गांधी जी की अस्थियाँ विसर्जित की थी। तो यहाँ पे जो दो ग्लेशियर है वो है केदारनाथ और चौराबाड़ी। ये तो वैसे भी आपको याद होगा कि केदारनाथ रुद्रप्रयाग में पंच केदार से भी बता दिया, और वैसे भी पता होना चाहिए कि केदारनाथ आपका चार धामों में से एक केदारनाथ आपका रुद्रप्रयाग में है। चौराबाड़ी, ठीक है, चोर चोर चोरी चोरी करके रुद्रप्रयाग को भागा या फिर गया, तो चोर से चौराबाड़ी, के से केदारनाथ, तो ये आपका दो ही ग्लेशियर थे, ये वैसे भी याद हो जाएंगे। उसके बाद आता है कि रुद्रप्रयाग टिहरी में स्थित ग्लेशियर। अब ये है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी खतलिंग ग्लेशियर, ये दोनों जिलों में फैला हुआ है, रुद्रप्रयाग और टिहरी में। इससे आपकी भिलंगना नदी निकलती है, ये आपको ध्यान रखना है कि भिलंगना नदी, कल भी मैंने नदी तंत्र में आपको बताया था इसे। तो यहाँ से ये ऐसे याद सकते हो कि टिहरी से रुद्रप्रयाग खत भेजो, खत से क्या हो गया आपका खतलिंग ग्लेशियर। अब ग्लेशियर से जो रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो आपको ध्यान रखने ज़रूरी है कि आपको पूछा जा सकता है कि सबसे बड़ा कौन सा ग्लेशियर है, कुमाऊं का सबसे बड़ा कौन सा है, गढ़वाल का कौन सा है, ये सारे आपको याद रखने हैं। सबसे पहला था गंगोत्री हिमनद, गंगा नदी का उद्गम स्थान। तो गंगोत्री हिमनद का क्या है कि ये भारत का तो दूसरा बड़ा ग्लेशियर है और राज्य का सबसे बड़ा, यानी uttarakhand का सबसे बड़ा ग्लेशियर अगर पूछा जाए तो कौन सा है? गंगोत्री। और ये आपको पता ही है कि भागीरथी नदी का उद्गम स्थान है, भागीरथी को ही हम क्या बोलते हैं? गंगा नदी। गंगा ये देवप्रयाग के बाद से बन जाती है। उसके बाद आता है पिंडारी ग्लेशियर। पिंडारी ग्लेशियर आपका पिथौरागढ़, बागेश्वर, चमोली तक फैला हुआ है और ये राज्य का कौन सा है? दूसरा बड़ा ग्लेशियर है। अगर ऐसे सेलेक्ट करने के लिए आ जाए कि क्रम में लगाएं तो सबसे बड़ा गंगोत्री है, उसके बाद कौन सा है? पिंडारी। और पिलक, ये मैंने अभी पहले भी बताया कि पिंडर नदी का क्या है? उद्गम स्थान है। अब आता है आपका मिलम ग्लेशियर। तो मिलम ग्लेशियर की क्या खास बात है कि मिलम ग्लेशियर कुमाऊं का सबसे बड़ा ग्लेशियर है।
अगर केवल कुमाऊं का ग्लेशियर पूछा जाए कि कुमाऊं का सबसे बड़ा ग्लेशियर, तो वो कौन सा है? मिलम ग्लेशियर। ये आपको ध्यान रखना है। और ये गौरी गंगा नदी का जो है उसका उद्गम स्थान है। आपको मैंने कल परसों भी बताया था कि जौलजीवी नामक स्थान पे जो गौरी नदी है वो काली नदी से मिल जाती है और वहाँ पे एक मेला भी लगता है, जो जौलजीवी का मेला, गौरी और काली का संगम वहाँ पे कहा जाता है। तो उसका उद्गम कौन सा है? मिलम। और ये कुमाऊं का सबसे बड़ा है। उसके बाद यहाँ पे सतोपंथ है, ये मैंने आपको बता रखा है बहुत बार। अलकनंदा का उद्गम खतलिंग, भिलंगना का उद्गम अभी ऊपर बताया था, चौराबाड़ी हिमनद ये बता दिया मैंने, गांधी सरोवर स्थित है और ये मंदाकिनी नदी का उद्गम स्थान है। तो ये आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो गए थे, जो भी ग्लेशियर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपकी कवर हो गई हैं। बाकी अब आगे वन बाय वन देखते हैं। अब है आपके पास कुंड। uttarakhand में बहुत सारे कुंड स्थित हैं, एक ही नाम से बहुत सारे हो गए, सूर्य कुंड, देव कुंड। इसी तरीके से आप देखोगे कि और कुछ गर्म कुंड हैं और कुछ ठंडे कुंड हैं। तो इन कुंडों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो जाता है कि कौन सा गर्म है और कौन सा ठंडा है, ठीक है। तो इसकी भी मैं ट्रिक बताऊंगी, गर्म और ठंडा। पहले सबसे पहले ये याद कर लें कि कौन से ज़िले में कौन सा कुंड है। अब देखिए, अगर उत्तरकाशी के या फिर यमुनोत्री के कुंड बात की जाए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि यमुनोत्री कहाँ है, उत्तरकाशी में स्थित है। यमुनोत्री गंगोत्री दोनों उत्तरकाशी में है। तो इसके कुंड याद किए जाएं तो वो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे आपके जो कुंड स्थित हैं वो हैं सूर्य कुंड, देवकुंड और गंगानी कुंड। ये गंगानी कुंड गंधक युक्त है, गंधक यानी सल्फर, सल्फर से युक्त है, ये आपको याद रखना है। गंधक से गा से गा से आप याद कर सकते हैं, या बाकी मैंने इंग्लिश में बता दिया कि इसे सल्फर कहते हैं। अब देखिए इसका फॉर्मूला है कि सूर्यदेव गंग, आपने बोलना है सूर्यदेव गंगा यमुनोत्री में है। अब देखिए आपको पता है कि गंगा यमुनोत्री में तो है ही नहीं, गंगा तो आपकी गंगोत्री में है, लेकिन आपको फिर भी बोलना है कि सूर्यदेव गंगा तो यमुनोत्री में ही है। तो सूर्यदेव से क्या हो गया आपका सूर्यकुंड, गंगा देव से क्या हो गया आपका देवकुंड, और गंगा से क्या हो गया आपका गंगानी। तो ये याद रखना है। और यमुनोत्री तो आपको पता ही है कि कहाँ है, उत्तर काशी में। तो सूर्यदेव गंगा कहाँ है, यमुनोत्री में है। अब दूसरा है पिथौरागढ़ के कुंड। तो पिथौरागढ़ के कुंड हैं वो है आपके सूर्य कुंड और नंदा कुंड। ये मैं ठंडा और गर्म आपको बाद में बताऊंगी। अब देखिए सूर्य कुंड और नंदा कुंड। अब देखिए सूर्य कुंड भी आपके दो हो गए हैं, एक गर्म कुंड है और एक ठंडा कुंड है। तो गर्म कहाँ है, जो यमुनोत्री में है, जबकि वहाँ ठंडे है, बहुत बर्फ़ पड़ती है, लेकिन वहीं वो गर्म कुंड है, वहाँ वो अपोजिट है, ठीक है, वो ठंडी में राहत देने के लिए आपका गर्म कुंड है। अब देखिए इसको कैसे याद करोगे आप, उसमें तो आपने किया था कि सूर्यदेव गंगा कहाँ है, यमुनोत्री में। यहाँ आप याद करोगे सूर्यनंदा पिथौरागढ़ में है। सूर्यनंदा कहाँ है, पिथौरागढ़ में। आपको बस ऐसे ही बोलना है एक दो बार, सूर्यदेव गंगा यमुनोत्री में है, सूर्यदेव सूर्यनंदा पिथौरागढ़ में। अब यहाँ पे सूर्य कुंड हो गया, नंदा से आपका नंदा कुंड हो गया और पिथौरागढ़ से तो पिथौरागढ़ ही हो गया। अब है रुद्रप्रयाग के कुंड, तो रुद्रप्रयाग में जो कुंड है वो है आपके गौरी कुंड, नंदी कुंड, भौरी अमोला कुंड। तो इसको ऐसे ही बोलोगे गौरी नंदी भौरी रुद्रप्रयाग में है। कहाँ है? गौरी नंदी भौरी रुद्रप्रयाग में है। गौरी से हो गया आपका गौरी कुंड, नंदी से हो गया नंदी कुंड, भौरी से हो गया आपका भौरी अमोला कुंड। अब है आपके चमोली बद्रीनाथ, जो सबसे ज़्यादा कुंड है वो यही है। देखिए अब इसके हैं हेमकुंड, गौरी कुंड, नागकुंड, सप्तऋषि कुंड, होमकुंड। हेमकुंड और होमकुंड दो अलग अलग हैं, पहले भी मैंने आपको बता रखा है। तप्त कुंड, भापकुंड, ऋषि कुंड और वेदिनी कुंड। तो इसके लिए क्या है फॉर्मूला जो है, हेम गौरी नाग तथा सप्तऋषि वेदिनी को लेकर होम गए। हेम गौरी नाग तथा सप्तऋषि वेदिनी को लेकर होम गए। तो देखिए हेम से हो गया हेमकुंड, गौरी से हो गया गौरी कुंड, नाग से हो गया नागकुंड, सप्तऋषि से हो गया सप्तऋषि सप्तऋषि कुंड, वेदनी से हो गया आपका वेदनी कुंड, और सप्त से सप्तऋषि हो गया, ऋषि से ऋषि कुंड हो गया आपका, होम से होम कुंड, ये सारे आपके हो चुके हैं। तो ये भी आपको ऐसे ही आप लाइन बार बार बोलते जाइए, आपको अपने आप ही याद हो जाएंगे। अब है बागेश्वर के कुंड, तो बागेश्वर में है सुंदर ढूंगा। तो इसको आप आ, ये जो सुंदर ढूंगा है एक दर्रा भी है, पास भी है, जो कि चंपावत और बागेश्वर के बीच में है। चंपावत और बागेश्वर के बीच, इसे चबा सुंदर ढूंगा से याद कर सकते हैं, चबा सुंदर ढूंगा। या फिर आप इसे ऐसे भी, वो मैं आपको जो अभी बोला था वो दर्रे की बात की थी मैंने कि यहाँ पे चंपावत और बागेश्वर के बीच में जो है सुंदर ढूंगा दर्रा है, तो उसको चबा चबा सुंदर ढूंगा से याद कर सकते हैं। और कुंड की बात करें तो देवी कुंड, देवी कुंड कहाँ है? बागेश्वर में, और वो सुंदर ढूंगा ग्लेशियर में है। तो देवी सुंदर है, देवी कुंड सुंदर ढूंगा, और सुंदर ढूंगा का आपको पता होना चाहिए कि ये बागेश्वर में है, चबा से। अब यहाँ पे एक है कि गर्म कुंड और ठंडे कुंड कैसे हमको पता चलेंगे कि कौन सा कुंड गर्म कुंड है। अब देखिए गर्म कुंड का यहाँ पे फॉर्म जो कुंड है वो है सूर्य कुंड। एक तो आपको याद रखना कि सूर्य कुंड दो हैं, एक गर्म भी है और एक ठंडा भी है। सूर्य कुंड, तप्त कुंड, गौरी कुंड, गंगानी, भौरी अमोला कुंड और भाप कुंड। अब देखो आपको क्या करना है कि आपको एक प्रोसीजर पता होनी चाहिए कि जब समुद्र से जल निकलता है तो भाप बनता है, सूरज की गर्मी से निकलता है और भाप बनता है। ये सारी चीज़ें आपको थोड़ा बहुत पता है जब हमने बचपन में साइंस पढ़ी थी। अब देखिए इसी पे बेस्ड ये आपका जो है शॉर्ट ट्रिक्स है कि सूर्य तप्त हो तप्त होकर गौरी गंगा, ये नदी से, नदी ब्रैकेट में है और ये ब्लैंक है। सूर्य तप्त होकर गौरी गंगा से भारी भाप उत्पन्न करता है। अब देखिए सूर्य से क्या हो गया आपका, सूर्य कुंड। सूर्य से आप देख रहे हैं यहाँ पे सूर्य से हो गया आपका सूर्य कुंड, तप्त से हो गया आपका तप्त कुंड, गौरी से हो गया आपका गौरी कुंड, गंगा से हो गया गंगानी कुंड, भारी से हो गया भौरिया मोला, भाप से हो गया आपका भाप कुंड। अब जब आपको एक प्रकार के याद हो गए हैं तो बाकी जो बचे वो ऑटोमेटिकली आपके क्या हो जाएंगे, ठंडे कुंड हो जाएंगे। बस आपको एक याद करना है कि जब आपको गर्म कुंड याद हो गए हैं तो ठंडे कुंड का आपको टेंशन ही नहीं लेनी है, जो बच गए वो आपके ठंडे कुंड हो जाते हैं। तो मुझे लगता है कि आज आपने जितना पढ़ा उतने में से फिफ्टी परसेंट तो सुन के ही याद हो जाता है, कई बारी उससे भी ज़्यादा। बाकी आप अपने आप बार बार ट्रिक्स पढ़ेंगे तो वैसे ही हो जाएगा। तो ये तो पूरा हंड्रेड परसेंट ऐसा है कि आप अपने आप से ईजिली एक दिन में सारा याद कर सकते हैं, आपको ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं है। जो तीन चार दिन से क्लासेस शॉर्ट ट्रिक्स की चल रही हैं, ये जितनी भी शॉर्ट ट्रिक्स हैं जो जो, और एक बात और कि सब कुछ शॉर्ट ट्रिक्स से नहीं हो सकता, आपको शॉर्ट ट्रिक्स के ही पीछे नहीं पड़ना है कि सब कुछ याद हो जाए। कुछ फैक्ट्स हैं जो याद करने पड़ते हैं, रटने पड़ते हैं, उनको आपको रटना ही पड़ेगा। और एक होता है कि सन, कि हम सन कैसे याद करें, तो UKPSC मोस्टली सन बहुत कम पूछता है, कम पूछता है। इनफैक्ट UKSSC ज़्यादा सन पूछता है, UKPSC का फोकस सन पे कम होता है, लेकिन हमें पेपर का पैटर्न कुछ नहीं पता है। हाँ, मैं एआरओ की बात कर सकती हूँ, उसमें सन नहीं आए थे, एक या दो बहुत कम थे जो सन पे बेस्ड क्वेश्चन थे, जबकि UKSSC के जो क्वेश्चन होते हैं वो उसमें सन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आपको क्या करना है कि ये नहीं बोलूँगी कि छोड़ दीजिए, सन भी पढ़ने हैं, और जो इम्पोर्टेंट सन है वो मैं आपको साथ-साथ बताती रहती हूँ कि जैसे एफ आर आई कब बना, ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं ये तो आपको याद करनी पड़ेंगी। बाकी जैसे हमने जो हिस्ट्री में जो पढ़ा था, टाइमलाइन पढ़ी थी कि इस वंश के बाद ये आया था, उसमें आपको सन पे फोकस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सन उसमें बिल्कुल भी नहीं पूछे जाएंगे कि ये नहीं पूछा जाएगा कि अजय पाल कब शासन में बैठ, कब गद्दी पे बैठा था, इस टाइप के क्वेश्चन आपको नहीं पूछे जाएंगे। बस आपको अजय पाल के कार्य याद रखने हैं, या कोई भी शासक है उसके कार्य याद रखने हैं, और बाकी जो इम्पोर्टेंट सन से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, ईयर से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, वो आपको मैं साथ-साथ बताती रहूँगी। मैं या सर जो भी हम क्लास लेंगे हम बताते रहेंगे। तो आज की क्लास के लिए आज बस इतना ही है, बाकी मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी जो जो नई चीज़ें होंगी। अब तब तक के लिए आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से करिए, पढ़ते रहिए। Good luck, take care, bye bye.